वेल्कम टो स्मार्ट जीके मात पहलाई स्वागत छा यो विश्व प्रमुख तीथी मां मा दो सटा राख देखो छू अब यो मा यो तीथी लाई चाहिए हरेक वीडियो मां समावेश करना सक्ये वेने मां बननी राखाम लाकिनों यो इम्पोटेंट विश्व इतिहांस मां एकदम महत्वपुर्ण राख चाहिएले आमलाई सोधने मां अमेरिकी स्वतन्तरता संग्राम कईले भाएक तीथी हो शन सत्रा से तिरासी आठ वर्षक लागी भाएक तीथी हो बेलाईती अउधोगिक क्रांती शन सत्रा से साथी देखी अठार से चालिस सम्मा भाएक रूसी क्रार दाज्य क्रांती सन iony शे सत्रा मा भारती स्वतन्तरता संग्राम सन अठार से पचासी देखी उन शे सन चालिस सम्मा भाएक तीथी भारत स्वतंत्र पंदर अगास्त उनेश्य सनर्चालिस रा पाकिस्तान स्वतंत्र चौद अगास्त उनेश्य सनर्चालिस मा बए को थियो प्रथम विश्व युद्ध शुरू एर नुबाय बनी 28 जुलाई उनेश से चौदामा बायरा उनेश नवेंबर उनेश से अठारामा शक्के को थियो और प्रथम विश्व युद्ध 15 से 61 दिन चले को थियो 15 से 61 दिन हमरो नेपाल को सबंदा पईलो उमेन बनी मैला एमबेश्डर को हुन बिन्देश्वरी शाहा which is the first ASEAN country to recognize Nepal as a zone of peace कुन चाहिं पईलो ASEAN country हो जले नेपाल लाई zone of peace बने रा मनेता दिये को थियो मलेशिया when was Nepali embassy established in Malaysia मलेशिया मन नेपाली embassy कोईले established बहाए को थियो 2003 साल मा SHAN 2003 how many countries of the world have their residential embassies in Nepal 27 दिन को सा यो डाटा के आड़ भास बने कमिट अभर निन सबेला काम लाग्चा share knowledge get more knowledge in how many countries has Nepal established its residential embassies 25 in how many country has Nepal got its counselor office counselor office 3 दिन ओटा मा LASA Hong Kong चाइना को रो कोलकता इंडिया को मा what sort of foreign policy was emphasized by प्रिथवी नायन सा balanced foreign policy which is the last shark country to establish diplomatic relation with Nepal भुटान संगा आमरो अंतिम diplomatic relation बहा को थियो shark country मा धेमा where did Nepal established its first embassy आमरो देत्य समंदा पनि इंगलेंड संगे बहाथ यो पहले चोती रो establishment पनि यहनो बहावने इंगलेंड में बहाए को थियो आमरो पईलो MBC नेपाल को when were the पंचसिला प्रिंस्पल एप्रूवड 1915 पन्ना मा पंचसिला प्रिंस्पल को एप्रूवब्मेंट बहाव को थियो युरोप को डेन्यूब नदी किनार मा कती देश का राजधानी शहर अवस्थित्षन तीन देशको बियाना बुढ़ districts रबेल्ग्रेड्स कोल्कता मा कोल्कता भूगली न दीको किनार मा पर्चा वनी नयादिली कुन न दीको किनार मा पर्चा यमुना न दीको किनार मा हलको मलेसियालाई पहिली कुन नामले चिनिन थे हो, मलाया मधेरात मा सुर्य उदे हुने देश कुन हो, नर्वे शैबंदा ठुलो एस्थाल जीव कुन हो, हाती विश्ण को सैबंदा छोटो छितो दौरीने जनावर कुन हो, चित्वा सेवन्दा पुरानो धातु कुन लाए मानींच ता मालाई विशोमा सेवन्दा बड़ी बांचने प्रानी कुन हो कच हुआ तीन से वर्स समबाद छन विशोमा यो चाई एक जेना बाहिले असती आर्से पचास बन्नुवादे जस्तला आया मालाई कॉमेंट मा विशोमा सेवन्दा पुरानो अन्न कुन लाए मानींच बटमास लाम खुटे नपाईने देश फ्रांस हो बनी सर्प नपाईने देश आइसलेंड विशोको सर्वादिक उजाईमा रेल मार का निर्मान गरियेको चीन मा विषवको दोश्रो सर्वादिक उचाई मा रेलमार कहाचा पेरू हाल विषवको सेवन्दा धेरे जन संक्या बएको सरकुन हो मुम्बई भारत अलि यो परी चेंज बएरा मुम्बई भारत है नं अलि जापान को टोकियो विश्वको सेवन्दा ठुलो पच्छी अस्ट्रीज हो वनी सेवन्दा सानो पच्छी कुन हो हमिंगबर्ड जलस्प्रोत मां विश्वकाई पहिलो धनी राष्ट कुन हो ब्राजिल विश्वको सर्वादिक उचाय मां गरीने धान खेतिलाई के नाम दियेकुछ जुम्ली मार्षी जुन ने पाल जुम्लामा हैुंछ विश्वको सेवन्दा ठुलो चिर्याघान कुन हो इनोसा डिजर्व अफिरिका विश्वको सेवन्दा ठुलो समुद्री बंदरगा कुन हो पूर्ट ऑफ न्युईआर्ग पुर्वा को मती वनेरा कुन देसलाय चीन है शिंगापूर अनि और युण देसलाय इतिया अंसको भती वनेरा चीन है उनान गृीस विशोको सैबन्दा धेरे देश संगर सिमाना जोरिये गराष्ट कुन हो चीन विशोको सैबन्दा ठूलो इस्थाल जीव कुन हो इस्थाल हीरा कुलिनान हीरा हो केशर पुस्तकाले को इस्थाप्रा कईले बहे कतियो विगम सम्मद उनेशे पुईशाथी मा यहुदी धर्मा को धर्मा गरंथ लाए के बनेशा कौ बाल सन 2015 मा पाच बर्स मुनिको बालक को मुर्टी धर्थी धर्मा कति रहे कतियो अर्तिस यक्ष हरुका राजा कुबेर को राजदानी का हाथियो अलका पुरी चानक्य का प्रधान मंत्री को थिये चंद्र गूप्त मोरे नाराद मुनिको बियुना लाइक ये बनेशा मद्दती नेपाल मा निर्मान बायका प्यगडा सैली का मंदिर हरु मदे सेवेंधा पुरानो मंदिर कुनो चांगु नारायन मंदिर अस्ता इसका साथे वीडियो और लिए रोग पसी तुन लेंचू तवा लाइक सस्क्राइब टो कमेर गरना ना बुलनों ला धन्यवाद